नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और पुनः हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। कैसा रहेगा मई 2021 का महीना, इस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। मई 2021 बारह के बारह राशियों के लिए कैसा रहेगा, इस विचार को लेकर आपके सामने उपस्थित हूं ग्रह नक्षत्रों की गणना के हिसाब से। मई माह की नक्षत्र गणना इस प्रकार है। इस माह का आरंभ जो पहली तारीख है वो मेष लगन में सूर्योदय हो रहा है। लगन में सूर्य और शुक्र, चंद्रमा धनुराशि नवम भाव में, मंगल मिथुन राशि तीसरे भाव में, बुध राहु के साथ दूसरे भाव में, बृहस्पति कुंभ राशि ग्यारहवें भाव में, शनि स्वराशि मकर में दसम भाव में, केतु वृश्चिक राशि अष्टम भाव में। शनि और मंगल का षडाष्टक योग, बुध और राहु का और शनि के साथ नवम पंचम योग, और बृहस्पति और मंगल का नवम पंचम योग, मंगल और केतु का षडाष्टक योग और सूर्य शुक्र और केतु का षडाष्टक योग। जिस तरह की ग्रह योगायोग है, संपूर्ण राष्ट्र के अंदर एक नई जागृति आएगी। व्यक्ति स्वयं सतर्क रहना शुरू करेगा। ग्रह योगायोग बहुत अनुकूल है, लेकिन जब जब राहु के साथ संबंध बनता है और जब जब सूर्य और केतु का संबंध बनता है, तब तक कोई न कोई कोई न कोई महामारी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करती है। तो महामारी को लेकर भी थोड़ी सी सावधानी अपेक्षित है, परंतु समय राष्ट्र के लिए अनुकूल है। राजनीतिक मंच पर आक्रामक अखाड़े बने रहेंगे, फिर भी राष्ट्र में एक नई सोच उत्पन्न होगी जिससे राष्ट्रीय एकता को बल मिलेगा। शत्रु भाव रखने वाले राष्ट्र एवं विघटनकारी आतंककारी शक्तियां छिन्न-भिन्न होगी, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, जनता को राहत मिलेगी। तो जो नक्षत्र गणना है मई महीने की, वो जो साधारण जनता है, शासन उसको पूरा सहयोग करेगा। सरकार की तरफ से जो अंतिम लाइन वाले लोग हैं, जो बीपीएल कहते हैं, बिलो पॉवर्टी लेवल, उनके लिए नए नए रोजगार के साधन, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, बहुत अच्छे। लेकिन कुछ गणनाएं इस तरह की है, वो ये संकेत दे रही कि हमें कोरोना वायरस से सावधान तो रहना पड़ेगा। दो गज की दूरी और मास्क जरूरी है, ध्यान रखना भाई। अपने अपने को घर में रखना बहुत जरूरी है, ज्यादा लोगों से नहीं मिले। और सरकार की गाइडलाइन के साथ साथ स्वयं को भी विचार करना होगा कि ये वायरस नुकसान दे सकता है, इसलिए मास्क लगाना, प्रकृति के साथ रहना बहुत जरूरी है। पानी ज्यादा से ज्यादा पियो और गुनगुना पानी सेवन करना बड़ा शुभ रहेगा।
मई का महीना अपने आप में बड़ा शुभ है, क्योंकि इस महीने में 14 मई को अक्षय तृतीया का अभूतपूर्व कल्याणकारी पर्व है। और अक्षय तृतीया जिसका कभी क्षय नहीं होता है, अक्षय तृतीया का अद्भुत त्योहार है और ये अद्भुत साया भी है। अक्षय तृतीया का पूजा का जो मुहूर्त है वो सुबह पांच बजकर चालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक है। अक्षय तृतीया यानी जिसका कभी क्षय नहीं होता, इसलिए 2021 अक्षय तृतीया का अद्भुत त्योहार अपने आप में बड़ा अलौकिक है। इस दिन सूर्य और चंद्रमा दोनों ही ऊंच के हैं भाई। ज्योतिष के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण माना गया है 14 मई 2021। यह दिन नर और नारायण के अवतार का दिन है। इसी दिन भगवान परशुराम का अवतार हुआ था और हयग्रीव का अवतार भी ये इसी दिन हुआ था। शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया की बेला में त्रेतायुग का प्रारंभ हुआ और सतयुग समाप्ति। त्रेता और सतयुग की संधि यानी साक्षी तिथि है और जनमानस के लिए बहुत अद्भुत तिथि है। महाभारत के अनुसार इसी दिन भगवान सूर्य ने पांडवों को अक्षय पात्र प्रस्तुत किया था। भगवती दुर्गा ने इसी दिन महिषासुर का वध किया था और अक्षय तृतीया का ही दिन था जब भगवान श्री कृष्ण और सुदामा का मिलन हुआ था। तो भाई मई का महीना अपने आप में बहुत अद्भुत है। मैं मई के महीने में बारह के बारह राशियों पर ग्रह नक्षत्रों का क्या प्रभाव रहेगा ये तो बताऊंगा बताऊंगा, इसके साथ में अक्षय तृतीया पर धन संबंधी परेशानियों का निवारण कैसे हो वो सारे उपाय बताऊंगा। वे लोग जो शादी विवाह के मसले को लेकर बहुत परेशान हैं उनके लिए उपाय बताऊंगा। कर्जा बहुत रहता है, मुक्ति का उपाय बताऊंगा। पारिवारिक सुख शांति का उपाय बताऊंगा। नौकरी और परिवार में सुकून कैसे रहे ये भी उपाय। अक्षय तृतीया पर अद्भुत उपाय लेकर आया हूं बारह के बारह राशियों का। अक्षय तृतीया के इस पावन पर्व पर अपने घर में भगवान श्री विष्णु माधव की मूर्ति का जल गंगा जल से पवित्र करने के बाद पीले पुष्प अर्पित करिएगा। उस दिन ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करिएगा, आपका कल्याण होगा। अक्षय तृतीया यानी 14 मई 2021 अपने आप में अभूतपूर्व तिथि है, कल्याणकारी तिथि, क्योंकि इस दिन पितृ तर्पण के लिए बहुत शुभ दिन माना गया है। अति पावन तिथि है पितृ तर्पण के लिए। इस दिन श्राद्ध करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जौ, गेहूं, चना, चावल, सत्तू, दही, दूध से बने पदार्थ पितरों के नाम पर जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मणों को दान देना बड़ा शुभ माना गया है। और ये वही दिन है जिस दिन बद्रीनाथ के कपाट खुलते हैं। संपूर्ण मनोकामनाओं के हिसाब से, अखंड सौभाग्य के हिसाब से संतान सुरक्षित रहे और घर में सुख और सौभाग्य की वृद्धि हो, अद्भुत बारह के बारह राशियों के लिए उपाय लेकर आया हूं अक्षय तृतीया पर। कैसा रहेगा मई का महीना, और मई के महीने में धन की बरसात हो, मां घर लक्ष्मी आए और संतान को सुख की प्राप्ति हो, शादी विवाह के मसले हल हो और सौभाग्य में वृद्धि हो। अद्भुत बारह के बारह राशियों के लिए उपाय भी लेकर आया हूं। तो कैसा रहेगा बारह के बारह राशियों के लिए मई का महीना और अक्षय तृतीया में आपकी मनोकामना की कैसे पूर्ति हो, हर राशि का अलग-अलग उपाय भी बताऊंगा। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। अब मैं राशियों पर आता हूं, तो मैं बात करूंगा मीन राशि वालों के लिए मई 2021 नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसा रहेगा। मीन राशि वालों, राशिफल पे आऊं मई महीने के, उससे पहले मेरी कुछ बातें हैं जो मैं आपके अपने अनुभव के आधार पर रखता हूं और क्षमा मांगते हुए रखता हूं। मेरी किसी बात का बुरा नहीं मानना, क्योंकि ये मेरे 40-45 सालों का अनुभव है जो मैं रख रहा हूं। आपको बुरा लगता है माफ कर देना, और अच्छा लगता है तो हो सकता है कि कहीं मैं आपके काम आऊं। क्योंकि मीन राशि का जो राशि चक्र है अत्यंत जटिल राशि है, दोहरा स्वभाव, और दोहरा स्वभाव होने के कारण इनको मानसिक उलझनों का सामना करना पड़ता है। यदि मीन राशि वाले अपने जीवन के प्रति पारदर्शिता अपना लेते हैं तो जीवन बड़ा सहज रह जाएगा, क्योंकि ये बड़े संवेदनशील होते हैं और सही लोगों के संपर्क में आना बहुत जरूरी है। नकारात्मक लोग इनके आसपास बहुत रहते हैं और नकारात्मक लोगों से बहुत जल्दी घिर जाते हैं। उनसे बचकर सही लोगों के संपर्क में रहना इनके लिए बहुत जरूरी है। ये भावना प्रधान होते हैं, अपनी भावनाओं के कारण ही किसी से प्रेम और घृणा करते हैं। दुनिया की मौज मस्ती से दूर। कई बार मैंने देखा कि ये मीन राशि के लोग शांत और आराम से घर में बैठना पसंद करते हैं और जल के प्रति इनका विशेष लगाव होता है। स्वभाव में डर की भावना पाई जाती है इन्हें, और भावनाओं में बहकर भोग विलास का मार्ग अपना लेते और झूठे मित्रों के चक्कर में फंसकर परिस्थितियों की ढाल बन जाते हैं। इन सारी चीजों का ध्यान रखना। बहुत दुर्बल चरित्र भी इनका हो सकता है और बहुत दृढ़ चरित्र भी इनका हो सकता है। दोनों लोग इसमें मिलते हैं, चाहे महिला हो चाहे पुरुष। बहुत दृढ़ चरित्र वाले लोग भी मैंने इनमें देखे और बहुत दुर्बल चरित्र वाले लोग भी मैंने देखे। ऐसा भी देखा कि आदर्शवादी होते हैं, आदर्शवादी होते हैं, यथार्थ की दुनिया से भागकर स्वप्नों में भी खो जाते हैं। दोनों चीजें इनमें अपनी इस प्रवृत्ति के कारण कई बार इन्हें उठापटक भी रहता है और सपनों में खो, बहुत अच्छे कवि भी इसमें हुए भाई, ऐसा नहीं कि नहीं हुआ। हाँ, आत्मविश्वास की कमी देखिए और इस कारण वे अपने मूल अस्तित्व को पहचानने में भूल जाते हैं। ऐसा मैंने अध्ययन शोध पाया, कुछ लोगों के बारे में नोट किया, वो मैंने आपके सामने रखा।
और विद्वानों को पढ़ा, फिर देखा तो लगा कि ऐसा पाया गया। अब मैं स्वास्थ्य पे आ रहा हूं। मीन राशि के जातक और जातिकाएं, मात ध्यान रखिएगा भाई, पुरुष और महिला दोनों के लिए राशिफल होता है। ये कल्पना में अधिक खोए रहते और कल्पना में अधिक खोए रहने के कारण इन्हें शारीरिक रोग की अपेक्षा मानसिक बीमारियां ज्यादा होती। कई बार मैंने देखा कि मीन राशि के लोगों, माता बहनों के, भाइयों के हाथों और पैरों में पसीना अधिक आता है। हाथ और पैरों में इन्हें पसीना छूटने की शिकायत बहुत अधिक पाई जाती है। आंतों की वृद्धि और फोड़े फुंसियों से विशेष रूप से सावधान रहने की आवश्यकता होती है। अधिक सोचने से पाचन प्रणाली पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है, जिससे पेट से संबंधित रोग भी इनको हो सकते हैं। पैरालिसिस और टीबी, इन दोनों बीमारियों से विशेष सावधान रहना चाहिए, क्योंकि मानसिक गहरी सोच के कारण कई बार इन्हें पक्षाघात की संभावना रहती है। फेफड़ों की बीमारी भी तकलीफ दे सकती है। मीन राशि काल पुरुष के पांवों का प्रतिनिधित्व करती है, इसलिए इन जातकों को पांवों में ज्यादा कष्ट और दुर्घटना की संभावना रहती है। कई बार देखा है कि इनकी पांवों की बनावट बड़ी अस्वाभाविक होती है और इस राशि के जातकों में मद्यपान की प्रकृति भी पाई जाती है। तपेदिक, पाइल्स, हर्निया जैसे रोगों से भी इन्हें बचना बहुत जरूरी होता है। ये चीजें मैंने देखी, आपके सामने रखी, मानो न मानो आपकी मर्जी, और कोई गलती हो तो क्षमा प्रार्थी भाई। ये मेरा अनुभव था जो मैं शेयर करता हूं, मुझे अच्छा लगता है कोई चीज आपके कहीं काम आ जाए। अब मैं आपसे चर्चा करूंगा कि मीन राशि वालों के लिए मई 2021 नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से क्या संकेत दे रहा है, यह महीना कैसा रहेगा। तो मीन राशि का राशि अधिपति बृहस्पति देव माह के प्रारंभ में कुंभ राशि बारहवें भाव से गोचर कर रहे हैं। सूर्य शुक्र के साथ उच्च राशि मेष दूसरे भाव से गोचर कर रहा है और सूर्य 15 मई को वृषभ राशि तीसरे भाव में आ जाएंगे। 4 मई को शुक्र स्वराशि वृषभ में तीसरे भाव से गोचर करेंगे और 28 मई को शुक्र मिथुन राशि चतुर्थ भाव में आ जाएंगे। चंद्रमा धन राशि दसम भाव में, मंगल मिथुन राशि चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। शनि स्वराशि मकर ग्यारहवें भाव से गोचर कर रहे हैं और राहु बुध के साथ वृषभ राशि तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं। केतु वृश्चिक राशि नवम भाव में है। अब इन नक्षत्र गणनाओं का प्रभाव शिक्षा, कामकाज, व्यवसाय, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण, परिवार, स्वास्थ्य के हिसाब पर मई 2021 में कैसा रहेगा, इस विषय पर चर्चा करूं। सबसे पहले शिक्षा का दृष्टिकोण। मीन राशि के विद्यार्थियों के लिए शिक्षा के दृष्टिकोण से इस महीने यानी मई के महीने में बेहतर सफलता का संकेत नजर आ रहा है। छोटे से प्रयासों से सफलता आपको हासिल हो जाएगी। थोड़ी सी मेहनत, परिणाम बहुत अच्छा, परीक्षा परिणाम बहुत अच्छा रहेगा। परीक्षा में आ रही बाधाओं से मुक्ति मिलेगी, अनावश्यक उठापटक और कष्ट से छुटकारा मिलेगा। युवाओं के लिए यह समय कैरियर और नौकरी के हिसाब से मनोनुकूल सफलता का संकेत दे रहा है। Professional courses, BTech, MBA, MBBS, BCA, साथ ही अन्य शोध कार्य शोध कार्य जुड़े छात्रों के लिए थोड़ा सा कठिन परिश्रम जरूर है, थोड़ी सी मेहनत जरूर, थोड़ा सा संघर्ष जरूर, लेकिन परिणाम ऐसा आएगा कि चार चांद लग जाएंगे सफलता में। तो थोड़ा सा परिश्रम करिए, मेहनत करिए। मई का महीना ऐसा ही संकेत दे रहा है। व्यवसाय, कामकाज, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण से मीन राशि वालों के लिए मई का महीना अनुकूल रहेगा। कारोबार में मेहनत, परिश्रम, प्रयास धन लाभ में बढ़ोतरी का संकेत दे रहे हैं। व्यवसाय में नए नए प्रयोग करने के अवसर मिलेंगे और व्यवसाय विस्तार का मौका मिलेगा। कार्य क्षमता के साथ साथ कार्य कुशलता में बढ़ोतरी होगी, कार्य की गुणवत्ता भी बढ़ेगी। आप व्यर्थ के भय भ्रम भ्रांति से पीछा छूटेगा, नए जोश और उत्साह के साथ कार्य में आगे बढ़ेंगे। कार्य व्यवसाय में मनोनुकूल सफलता के साथ साथ आर्थिक सुदृढ़ता भी आएगी। व्यवसाय में मित्रों का सहयोग लाभ मार्ग प्रशस्त करेगा। कम्युनिकेशन के जरिए व्यवसाय में लाभ मार्ग बढ़ेगा। निवेश के लिए अच्छे लाभ के संकेत। यदि आप सरकारी नौकरी के क्षेत्र में हैं तो मनोनुकूल स्थान परिवर्तन या नई जिम्मेदारी का योग नजर आए। प्रशासनिक अफसरों के लिए जो उच्च पदों पर विराजमान है, चाहे वो आईपीएस हो, चाहे आईएएस या फौज में अच्छे पदों पर बैठे, कोई न कोई अच्छी खुशखबरी का संकेत नजर आ रहा है। हाँ, सरकार विरोधी कार्य नहीं करना पड़ेगा, दंड भी भाई दंड भी मिल सकता है। इस महीने आर्थिक सुदृढ़ता की वजह से धन संचय करने का अवसर मिलेगा और पिछली समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। काम में मन लगेगा, कार्य के प्रति आपकी लगन, मेहनत, परिश्रम अवश्य आपको सफलता दिलाएगी। और कैरियर की तलाश में लगे जातकों के लिए समय अनुकूल है। कैरियर की दिशा में किए गए प्रयास, परिश्रम का फल बड़ा अच्छा रहेगा। अपने शौक को व्यवसायिक तौर पर आप अपना सकते हैं। नौकरी में अनुकूलता आएगी। यदि आप बेरोजगार, रोजगार प्राप्त होगा। नौकरी में बॉस आपको अच्छी जिम्मेदारी का मौका दे सकते हैं। बॉस की अपेक्षाओं पर आप खरे उतरेंगे। आपको पदोन्नति का लाभ मिल सकता है, परंतु अपने स्वभाव में शालीनता बना के रखें। द्वादश भाव में विराजमान बृहस्पति नौकरी से जुड़े लोगों को चुनौतियों का सामना करने का संकेत दे रहे। आवेश और आक्रोश दिखाने का परिणाम नुकसानदायी हो सकता है, इससे बचना होगा। नमो नारायण। अब मैं सामाजिक और पारिवारिक स्थिति में बात कर रहा हूं। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टिकोण से मीन राशि वालों के लिए यह समय थोड़ा सा सावधानी का, अपने क्रोध पर काबू रखें। पारिवारिक जीवन में संभल कर चलना बहुत जरूरी। वार्तालाप करते समय शब्दों का चयन बड़े सावधानी से करें। आपके मुंह से निकले गलत शब्द घर में बवाल उत्पन्न कर सकते हैं, नौकरी में बवाल उत्पन्न कर सकते हैं, व्यवसाय में बवाल उत्पन्न कर सकते हैं, समाज में अनावश्यक चर्चा का विषय बन सकता है, इससे बचना बहुत जरूरी। और जीवन साथी के साथ संभल कर व्यवहार करें, छोटे छोटे मुद्दों को लेकर वाद विवाद में न पड़े तो अच्छा रहेगा। आपको शांत होकर पारिवारिक सदस्यों की बात को सुनना बहुत जरूरी है, उनकी आवश्यकताओं पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, उनके भीतर के मन को टटोलना बहुत जरूरी है। पारिवारिक सदस्यों की कुंठा आपको परेशानी में डाल सकती है। जीवन साथी के साथ विनम्र विनम्र रुख अपनाना बहुत जरूरी है। समय देकर आगे बढ़ने का प्रयास करें। यह समय अपनों को साथ लेकर चलने का है। गोचर पारिवारिक सदस्यों के साथ आपसी मनमुटाव, आपसी टकराव का संकेत दे रहा है, इसलिए बहुत जरूरी आपसी मतभेद से बचें। साथ ही माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। इसके साथ इस समय आपको जमीन जायदाद का लाभ मिलेगा, धन मिलेगा, परेशानियों के बावजूद भी कहीं न कहीं से लाभ जरूर मिलेगा। घर का रिनोवेशन करना चाहते हैं तो इस समय अनुकूल है। पारिवारिक समस्याओं का निवारण है, इसके लिए शांत रहना बहुत जरूरी है। स्वास्थ्य के मोर्चे पर मीन राशि वालों को सचेत रहना होगा। छोटी सी लापरवाही बड़ा नुकसान दे सकती। काम का बोझ मानसिक तनाव उत्पन्न करने वाला, इससे बचना चाहिए। काम और आराम के बीच में तालमेल बनाकर चले। साथ ही यदि आपको रक्तचाप संबंधी ध्यान रखना भाई, साथ ही आपको यदि कहीं रक्तचाप संबंधी समस्या है तो उसका पूरा पूरा समाधान करें। इसके अलावा खान पान पर शुद्धता का ध्यान रखें, अपच एसिडिटी जैसी कोई समस्या ना हो, इससे बचकर रहे। नमूना है मीन राशि वालों, विशेष बातें हैं मई के महीने की। अपने कामकाज कानून के दायरे में रह के करिए। किसी भी पेपर पर हस्ताक्षर करते समय मीन राशि वालों पहले उसको पढ़ लें, लोगों से सलाह ले लें, तभी ही हस्ताक्षर करें तो अच्छा रहेगा। नमो नारायण। क्या उपाय करें मीन राशि वालों? ओम ग्राम ग्रीम ग्राम शाह गुरुवे नमः बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप करें। हर गुरुवार को श्रद्धानुसार पके हुए पपीता, पका पपीता पांच सात आठ गरीब निर्धन जरूरतमंद सुहागन महिला को दान में दीजिए। नौकरी और कारोबार संबंधी परेशानियों के निवारण के लिए पका हुआ पपीता छीलकर गाय को खिलाना भी आपको लाभ देगा। नमो नारायण। चौदह मई को अक्षय तृतीया है, बरसेगा धन, होगा परेशानियों का निवारण, घर आएगी मां लक्ष्मी, पारिवारिक जीवन खुशियों से भरा रहेगा और विवाह संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। बता रहा हूं ये उपाय। मीन राशि वालों, अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर सुबह पांच बजकर चालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट के बीच में पीले कपड़े में नौ सौ ग्राम पीली सरसों और नौ पीली कौड़ियां बांधकर अपने घर के स्थान कोण में रख दीजिए। गाय के घी का दीपक जलाइए, रामचरित मानस के अरण्य कांड का पाठ करिए और वहीं बैठकर ओम ग्राम ग्रीम ग्राम शाह गुरुवे नमः इस मंत्र की तीन माला जाप करिए। प्रातःकाल पीली कौड़ियों को पीले कपड़े में बांधकर पूजा स्थान में रख दीजिए और दाल को गरीब निर्धन जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दे दीजिए। गरीब व्यक्तियों को अक्षय तृतीया के पावन पर्व पर वस्त्र और छाते का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। तांबे के कलश में अक्षय तृतीया के पावन पर्व के दिन तांबे के कलश में चने की दाल भरकर गरीब व्यक्ति को दान में देना वैवाहिक और नौकरी संबंधी परेशानी के निर्णय मसलों में अच्छा लाभ देगा। नमो नारायण। ये था मीन राशि वालों के लिए मई दो हज़ार इक्कीस। विचार मेरे अपने अनुभव के आधार पर थे और विचारों को लादना मुझे आता नहीं है और विवाद मैं करता नहीं। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका आपका रहेगा। मित्रों और साथियों, ये कोरोना काल है और कोरोना की चैन टूटे इसके लिए हमें थोड़ा सा सोशल डिस्टेंस बनाकर रखना होगा। सार्वजनिक स्थलों पर जाने से बचें, दो गज की दूरी और मास्क जरूरी है, इस बात का भी ध्यान रखें। लापरवाही नहीं करें भाई, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। बहुत जरूरी है इस समय शासन से कंधा से कंधा मिलाकर चलना और जो आपके आसपास है, जो आप पर निर्भर है, चाहे वो जीव हो, चाहे प्राणी हो, चाहे पक्षी हो, कोई भूखा नहीं रहे, इस बात पर जरूर ध्यान देना। नमो नारायण, नमो नारायण। इन तीस साल में देवादिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं। मेरे आराध्य देवादिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गौ माता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गौ माता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, मेरी गौ माता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गौ माता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है, क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में Daati Maharaj आपकी सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर।
सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा पे ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं, मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए, पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि शनि भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, Daati Maharaj जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गौ माता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।